नमस्कार फ्रेंज मैं हूँ आपका मित्रा आपका सखा आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हरदे कभी नंदन करता हूं वेलकम करता हूं हमारे खास कारी क्रम आपका राशी फल में सिर्फ कुंडली टीपी पर इसलिए कुंडली टीपी को लाइक कीजे सबस्क्राइब कीजे शेर कीजे हमारे वीडियो यूट्यूब और फेस्बुक पर तो चलिए मेश से लेकर मीन राशी के राशी फल के साथ साथ आपको बताते हैं आपका लगी नंबर, लगी कलर, लगी दिशा और लगी डिरेक्शन, साथ बसाथ लगी टाइम और राशे मुसार उपाईों के साथ-साथ आपको बताएंगे आपके जन्म दिन और marriage anniversary के खास उपाए और प्रोग्राम के लास्ट में हम आपको बताएंगे खासम खास उपाए इस प्रोग्राम का तो चलिए जानते हैं आज के राशिफल के बारे में लेकिन सबसे पहले बात करेंगे आज के पंचान के आज बुद्वार का दिन है तारीक है 20 मार्च 2019 चंदरमा सिंग राशी और पूरुवा फागुनी नक्षत्र में है आज का भाग्यां के आठ शुबरंग है काला शुबदिशा है पस्चिन राहु काल रहेगा दुपहर को 12 बचकर 39 मिनट से लेके दुपहर को 1 बचकर 69 मिनट तक भदरा काल रहेगा सुबह 10 बचकर 45 मिनट से लेकर राद को 8 बचकर 58 मिनट तक क्या है विशेश आज 84, 14 और होली का देहन है तो चलिए शुरुवात करते है राशी फल के और बात करते है राशी नमबर एक मेश यानि एरीस के आज आपको भामना तमक और आर्थिक सुरक्षा की जरुरत मैसूस होगी सोच में बड़े बदलावा सकता है आसपास का बातावरान अच्छा रह सकता है लक्ष पर ध्यान देने से लाब होगा यातरा के योग भी बन रहे है आज के लिए आपका शुबंक रहेगा तीन शुब रंग रहेगा पॉपल शुब दिशा रहेगी वैस्ट शुब समय रहेगा रात को आठ वज़े से लेकर रात को बारा वज़े तक का और उपाय के तौर पर होली पूजा में चंदन का इस्तमाल करें बात करता राशी नंबर दो व्रिश याने के टॉरस की आज के दिन के शुरुवात किसी अच्छे समाचार से होगी होली आपके लिए अत्यादिक शुब रहेगी व्यापारिक दृष्टी से दिन बहुत शुब है शाररिक और मानसिक स्वास्त अच्छा रहेगा परिवार से खुशियों का आगमन भी होगा आज के लिए आपका लखी नमबर रहेगा फाइफ लखी कलर रहेगा ग्रीन लखी डिरेक्शन रहेगी साउथीस्ट लखी टाइम रहेगा सुबह साड़े साथ बज़े से लेकर नो बज़े तक का और उपाए के तौर पर होली पूजा में चंदन कपूर से आरती करें बात करते हैं राशी नमबर तीन मिथ उनकी यानी जमिनार आज आपके जीवन में प्रसंता बढ़ेगी धन प्राप्ति के योग बनेंगे कारिस्थल पर सफलता मिलेगी इस राशी के सरकारी नौकरी करने वाले लोगों के लिए दिन बहुत ही श्रेष्ट है उनकी मंचा ही इच्छा पूरी हो सकती है आज के लिए आपका लखी नमबर रहेगा सेविन लखी कलर रहेगा ग्रीन लखी डायरेक्शन रहेगी नौर्टीज और लखी टाइम रहेगा शाम को 6 बज़े से लेकर रात को 10 बज़े तक और उपाय के तौर पर होली पूजा में हरे मूंग का इस्तमाल करें बात करता है राशी नुमबर 4 करक यानि की कैंसर की सोच में बड़े बदलाव आ सकते हैं लक्षपर ध्यान देने से लाब होगा खर्चा बड़ेगा लेकिन आर्थिक लाब भी होगा दोपहर के बाद फ्रेंड्स के साथ में मीटिंग भी होगी और पूंजी के तोर पर हरे आसन पर बैठ कर होली पुझा करें तो फ्रेंड्स अब टाइम है उनके लिए जिनका आज जनम दिन है हैपी बोधे टू यू क्या करना है खास आपको जनम दिन के खास उपाये में ये जान लीजे आज अपनी सारी के सारी नेगिटिविटीज को साल भर तक मूंग और लॉंग अपने सिरसेवार कल खोली में जला दीजे पूरे साल भर सारी नेगिटिविटी आप से दूर रहेगी बात करता है राशी नमबर पांच सिंग यानि के लियो की ये समय संभल कर रहने का है लेकिन हर काम में परिवार से सयोग मिलेगा यात्रा के भी कर पंदरा मेंट से लेकर शाम को साथ बज़े तक का और उपाय के तौर पर होली पूजा में मिश्री से बने पकवान चड़ाए बात करता है राशी नमबर 6 कन्या यानि के वर्गो की आपके रुके वे काम मन मुताबिक पूरी हो सकते हैं कुछ लोग आपसे दोस्ती के लि लगे कल रहेगा और लगे डारेक्शन रहेगी सब फैस्ट लगे टाइम रहेगा सुबह साथ बज़े से लेकर रात को नौ बज़े तक का और उपाय के तौर पर हूली पूजा में सफेद फूर चाड़ाए तो चली बात करते हैं राशी नमबर 7 तुला की यानि कि लिब्र आज आपका दिन सामान ने रह सकता है आपको कोई प्रोफेशन से लेलेट अच्छी खबर प्राप्ट हो सकती है आपको अपनी मन पसंद की कंपनी में इंटर्व्य के लिए भी बुलवाया जा सकता है इस राशी के उभरते वे लेकशकों वे लिए आज का दिन एक महान दि आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा आप जादा समय परिवार वालों पर साथ में बिताएंगे इस राशी के जो लोग बिजनस करते हैं आज उन्हें धनलाब होने की उम्मीद है लेकिन कोई डील करते समय बोलने से पहले सोच लें कहीं ऐसा नहों कि डील होने से पहले कैंसल आज के लिए आपका लखी नमबर रहेगा एट लखी कलर रहेगा रेड लखी डिरेक्शन रहेगी इस लखी टाइम रहेगा शाम को चार बज़े से लेकर रात को नो बज़े तक का और उपाय के तोर पर हूली पूज़ा में सूखा धनिया से बनी पंजीरी का भूग लगा बात करते हैं राशी नमबर 9 धनू की आज जिस काम को पूरा करना चाहेंगे वो आसानी से पूरा हो जाएगा आज किसी पुराने फ्रेंड से मिलने उसके घर जा सकते हैं जो आपकी नीजी समस्यों को दूर करने में मददकार साबित हो सकता है अगर आप पहले से किसी विश्तों में सुधार लाने के लिए अच्छा दिन है आज के लिए आपका लखी नंबर रहेगा फाइफ लखी कलर रहेगा वाइट लखी डिरेक्शन रहेगी वेस्ट लखी टाइम रहेगा सुबह 11 बज़े से लेकर दुपाय दो बोजय तक का और उपाय के तौर पर हरे रंग के कपड़े पहन कर होली की पूजा करें बात करते राशी नंबर 10 मकर की आज दुश्मन आप से दूरियां बना कर रहेंगे शाम तक घरीलू सामान खरीदने के लिए माकट जा सकते हैं जाते समय थोड़े ज़्यादा पैसे जिब में लेकर जाएं क्योंकि आज पर होली पूजा में कांसे के बरतनों का स्तावाल करें बात करता है राशी नंबर 11 कुम्भ यानि की अक्वेरियस की आज भागया आपके साथ है इसके बादाएं समाप्त होंगी और विरोधियों को पराजित करने में सफलता भी मिलेगी धन की आवक भी अच्छी बने रहे कर रुपायर को तीन बज़े तक और उपाय के तौर पर इशान कोण के और मूँ करके हूली पूजा करें बात करता है राशी नंबर 12 मीन यानि के पाइसेस की आज का दिन यातरा में बीतेगा यह यातरा ओफिस के काम से रिलेटेड हो सकती है यातरा के दौरान किसी दूर क रिष्टेदार से आपकी मुलाकात भी होने की योग बन रहे हैं जिससे आपका मन प्रसंद हो जाएगा जो इस राशी के इंजिनियर्स के लिए आज का दिन ठीक रहेगा और फायदे बन रहेगा आज के लिए आपका लखी नंबर रहेगा फो लखी कलर रहेगा ब्राउन लखी डिरेक्शन रहेगी वेस्ट लखी टाइम रहेगा सुबह पांच बेजे से लेकर शाम को साथ बजे तक कर उपाय के तौर पर गाय को हरी घास किलाएं और उपाय के तौर पर खोली पूजा में हरे गुलाल का प्रयोग करें तो अब समय आज के खास उपाय का आज का पर आज के लिए बस इतना ही कल आप से फिर मुलाकात होगी आपके राशिफल के साथ तब तक अपने मित्र, अपने सखा, अपने फ्रेंड कमल नंदलाल को अजाज़त दीजे और यूट्यूब और फेस्बुक पर हमारा पेज और हमारा यूट्यूब चैनल लाइक कीजे तो अब मुझे दीजे अजाज़त, नमस्कारा